हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम है लोकेश राप सभी का SSC बुलेट ट्रेंड में स्वागत है चले यह शुरू करते आज के वीडियो आज के वीडियो में आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि आपको पता है क्या इस गिन्या में एक इंसान है अगर आपने उसको बोला कि भाई और आपको क्रेक करने अगर सकता है और आपने उसको बोला कि भाईतों को UPSC करना है मैं कर सकता तुझे एक ना है घर लेना है एकजाम देना है ओ्भियो कर सकता है लेकिन ये सब करने वाला इंसान कोन है ये आपको पता है ये सब करने वाला इंसान जो है आप खुद है खुद लेकिन जो आपके अंदर की जो लेके अंदर की जो पावर है उसको आपको बाहर निकालना पड़ेगा और उसको आपको अच्छू करना पड़ेगा लेकिन जो आ तो आपके अंदर कोई पिसेन्स लेवल ना हो तो आपका अचूँ नहीं कर सकते ऑपका टारगेट अच्छूरale कर सकते अगर палस तो गहाँ थे इस अपहutive में फेल फेल खेल गए तो अगर आपने उस एक गिडार तार्गेट था वह आपको अच्व नहीं होगा सो जो आपको टार्गेट जो अच्व करना है उसको जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टन है वह होता है पेशन्स लेवल तो सबसे ज्यादा ऐगर आपको कुछ करना है कुछ बनना है तो सबसे ज़यादось जो आको fokus करना है fokus करना है पेशेंस ृबल के ऊपर लेकिन जो पेशेंस लेवल हर एक दिन में बढ़ने वान नहीं है अगर आपके अंदर कफूप को पेशेंस लेवल बढ़ाना होगा तो अब उसको डेब आई रएडे इंपड़्य करना पड़ता है अगर आपने उसको day by day improve किया तभी जाकर आपने जो target fix किया है आपको जो चाहिए वो आप अच्छू कर सकते है इसलिए मेरा बोलना है कि अपनी अंदर की जो patience level है उसको इत्ता बड़ा हो इत्ता बड़ा हो कि आपको जो चाहिए वो in anyhow condition में मिलना ही चाहिए क्योंकि जिन्द आपको जो करना है तो किऊचि जो खुताना है यह कषानी में होता है ने जिन्दगी है जिन्दगी कभी पी दोबारा मोका ने देती है तो आपको करना है यहां इब करना है सो जो आपकी पूरी पावर है जो आपकी ताख़त है वो पूरी ताख़त आपको जो टर्गेट अच्यो करना है वहाँ यूज करो ठीक है तो चलिए मिलते अगली उडियों में ठेंक्यू